दोस्तों, मानसून के दस्तक देते ही बारिश शुरू होते के साथ ही घरों में सांप बिच्छू घुस आने की समस्या बढ़ जाती है। सांप से बचने के लिए लोग अक्सर उसे भगाने के बजाय मार देते हैं, जबकि थोड़ी सी समझदारी से हम सांप को मारे बिना उससे बच सकते हैं। वैसे तो सांप एक जहरीला जीव है और उससे डरना लाजिम है, लेकिन उसे मारना सही नहीं है। चलिए आज हम जानते हैं कि सांपों का संरक्षण क्यों करना चाहिए। भारत में पाए जाने वाले सांपों में 20 प्रतिशत ही जहरीले होते, बाकी के 80 प्रतिशत जहरीले नहीं होते। सांपों का बचा रहना इसलिए ज़रूरी है कि यह प्रकृति के भोजन चक्र का सबसे अहम हिस्सा है और पर्यावरण संतुलन बनाए रखने में यह महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। भारत एक कृषि प्रधान देश है। यहाँ पर पाए जाने वाले चूहे फसल का पांचवा हिस्सा चट कर जाते हैं, जिन्हें हमारे खेतों में पाए जाने वाले नाग और धामिन सांप उन उन चूहों का शिकार करते हैं, जिससे हमारी फसलें सुरक्षित रहती हैं। इसलिए सांपों का संरक्षण जरूरी है। यदि घर में सांप घुस आए तो उसे मारे नहीं, बल्कि घर में मिट्टी का तेल या फिनाइल छिड़क दे। उसकी स्मेल से सांप खुद ब खुद बाहर निकल जाएगा या एक लंबा डंडा लेकर सांप के सामने उसे रखें, सांप उस पर चढ़ जाएगा। उसके बाद उसे बाहर निकाल ले और घर से दूर ले जाकर छोड़ दे। ज़्यादातर सांप बाउंड्री और दीवार के किनारे रहते हैं। जिस जगह पर सांप हो उससे थोड़ी ही दूर पर एक पाइप में बोरा बांध कर रख दे। सांप जब बोरे में घुस जाए तो बोरे को बांध दे और जंगल में ले जाकर उसे छोड़ दें।